स्वागत करते हैं आप सभी का JSSC DEFENCE ZONE YouTube channel में। आज के इस वीडियो में हम creative Child के बारे में पढ़ेंगे। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को subscribe कर दें और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें। साथ ही creative Child से संबंधित सभी बातों की जानकारी के लिए इस वीडियो के अंत तक बने रहें। तो आइए शुरू करते हैं। प्रीवियस वीडियो में हमने एक्सेप्शनल चाइल्ड के बारे में पढ़ा था और उसके एक प्रकार इंटेलिजेंट चाइल्ड के बारे में जाना था। आज हम एक्सेप्शनल चाइल्ड के ही प्रकार सृजनात्मक बालक यानी creative Child के बारे में जानेंगे। सृजनशील बालक वे बालक होते हैं जो नए क्षेत्रों की खोज करते हैं, नए अवलोकन करते हैं, नई भविष्यवाणियाँ करते हैं एवं नए निष्कर्ष निकालते हैं, जैसे पेंटिंग, नई मशीन की खोज, आर्ट एंड क्राफ्ट में उनकी अधिक रुचि होती है। सृजनशील बालकों में सृजनात्मकता की परिभाषा अनेक विद्वानों ने अपने अनुसार दी है, जिनमें से कुछ विद्वानों की परिभाषा यहाँ पे लिखित है। स्टेगनर एवं कावस्की के अनुसार किसी नई चीज़ का पूर्ण या आंशिक रूप से उत्पादन सृजनात्मकता कहलाती है। स्किनर के अनुसार सृजनात्मकता वह चिंतन है जो नए क्षेत्र की खोज करता है, नए परीक्षण करता है, नई भविष्यवाणी करता है एवं नए निष्कर्ष निकालता है। क्रो एवं क्रो के अनुसार सृजनात्मकता मौलिक परिणामों को व्यक्त करने की मानसिक क्रिया है। इस प्रकार हम निष्कर्ष के रूप में कह सकते हैं कि सृजनात्मकता का अर्थ जीवन में नवीन दृष्टिकोण को अपनाना होता है। सृजनशील व्यक्ति सदा नए दृष्टिकोण, विचार और व्यवहार अपनाने के लिए तैयार रहता है, जिससे वह समस्या के समाधान खोजने में, नए समाधान खोजने में सफल रहता है। अब हम सृजनशील बालकों की विशेषताओं के बारे में कुछ बातें जानेंगे, जिसमें पहला है जिज्ञासा। सृजनशील बालक जिज्ञासु प्रवृत्ति के होते हैं। वे नई नई खोज, शोध एवं क्रियाओं के प्रति अधिक जागरूक होते हैं और जो चीज़ें वो नहीं जानते हैं उनके बारे में अधिक जानना चाहते हैं। दूसरी विशेषता है लचीलापन।
Creative Child फ्लेक्सिबल होते हैं, जो पूर्ण अवधारणाओं में बहुत जल्दी से परिवर्तन करने में सक्षम होते हैं। दूसरे शब्दों में कहा जाए तो रूढ़िवादी प्रवृत्ति के वे नहीं होते हैं। वे अपनी अवधारणा, विचार एवं कार्य में परिवर्तन आसानी से करने में सक्षम होते हैं। तीसरी विशेषता है मौलिक चिंतन। सृजनात्मक बालकों में मौलिकता पाई जाती है। मौलिकता कहने का अर्थ है कि उनके विचार एवं कार्य शुद्ध होते हैं, उसमें किसी प्रकार की मिलावट नहीं होती है। चौथी विशेषता है स्वतंत्र निर्णय लेना। Creative Child स्वतंत्र निर्णय लेना पसंद करते हैं और उन्हें जो अच्छा लगता है वो करना वे चाहते हैं। जैसे किसी बच्चे को पेंटिंग का शौक़ है तो वो पेंटिंग के क्षेत्र में ही अपना करियर बनाना चाहते हैं। उन्हें पढ़ाई में या ऐसी चीज़ें जिसमें उनकी रुचि ना हो, वो करना पसंद नहीं करते हैं। जैसे किसी को एक्टिंग पसंद है तो वो पढ़ाई लिखाई में ज़्यादा ध्यान नहीं देते हैं, बस उनका काम एक्टिंग करना, डांस करना ही होता है। उसके लिए वो पढ़ाई भी छोड़ने के के लिए रेडी हो जाते हैं। पांचवी विशेषता है ध्यान केंद्रित होना। सृजनशील बालकों में ऐसी प्रवृत्ति पाई जाती है कि जो चीज़ वो करना चाहते हैं उसे वे फुल कंसंट्रेशन के साथ करते हैं। छठी विशेषता है जटिल चिंतन। सृजनशील बालकों की जो चिंतनशीलता होती है वो काफ़ी कॉम्प्लेक्स होती है उनकी रुचि के अनुसार। जैसा वो उनकी रुचि होती है उसके अनुसार वो सोचते हैं और एक अवधारणा को कई तरह से सोचने में सक्षम होते हैं। सातवीं विशेषता है शक्ति का उच्च स्तर। सृजनशील बालक Creative Child में एनर्जी बहुत अधिक होती है और वो उसका प्रयोग अपने क्रिएटिविटी में करते हैं। आठवीं विशेषता है जोखिम उठाने की प्रवृत्ति। Creative Child में जोखिम उठाने की प्रवृत्ति सामान्य बालकों से अधिक होती है। वे नई नई चीज़ों कर नई नई चीज़ों को करने के लिए, रिस्क उठाने के लिए तैयार होते हैं, जबकि सामान्य बालक में उतने साहस नहीं जुटा पाते किसी भी जोखिम को उठाने के लिए।
सृजनात्मक बालकों की इमेजिनेशन पावर बहुत अधिक होती है, द्वारा ही नई नई चीज़ों की खोज करने में सक्षम होते हैं। अगली विशेषता है श्रेष्ठता की इच्छा। Creative Child में श्रेष्ठ बनने की इच्छा बहुत अधिक होती है। वे चाहते हैं कि वे अन्य बालकों से अधिक सुपीरियर बने और शिक्षक की नज़र में हमेशा अच्छे बने रहें। अगली विशेषता है दूरदर्शिता। Creative Child दूर की चीज़ों और कल्पनात्मक चीज़ों में ज़्यादा ध्यान देते हैं। किसी भी कार्य को करने से पहले वो सभी बातों का ध्यान रखते हैं और कार्य करने के बाद क्या परिणाम होंगे उसकी भी कल्पना करने की क्षमता उनमें होती है। अगली विशेषता है सर्वव्यापकता। ऐसा माना जाता है कि प्रत्येक बच्चे में कोई ना कोई क्रिएटिविटी का गुण पाया जाता है। अब हम सृजनशील बालकों की शिक्षा किस प्रकार की जानी चाहिए, इसके बारे में जानेंगे। इसमें पहला है विचारों की स्वतंत्रता, फ्रीडम ऑफ थॉट्स। सृजनशील बालकों को पूरी छूट दी जानी चाहिए कि वो अपने विचारों को व्यक्त कर सकें और स्वतंत्र रूप से सोच सकें कि उन्हें क्या करना चाहिए और किस प्रकार करना चाहिए। दूसरा है मौलिक और लचीलेपन को प्रोत्साहित करना। सृजनशील बालकों में मौलिकता पाई जाती है और लचीलापन का भी गुण पाया जाता है। इसलिए एक अच्छे शिक्षक होने के नाते उनका दायित्व तो होता है कि वो बच्चों में मौलिक और लचीलेपन को प्रोत्साहित करे। इसमें तीसरा है साहसिक चिंतन का विकास। एक शिक्षक के तौर पर सृजनशील बालकों में साहस को बढ़ावा देना चाहिए और उन्हें नए नए कार्य करने के लिए करेज करना चाहिए।
चौथा है वैज्ञानिक दृष्टिकोण का विकास। सृजनशील बालकों में नए नए खोज शोध करने की प्रवृत्ति अधिक पाई जाती है। इसलिए एक शिक्षक को चाहिए कि उनके वैज्ञानिक दृष्टिकोण का विकास करे और उनका मार्गदर्शन करे। इसके साथ ही उन्हें वे सभी साधन उपलब्ध कराएँ जिनसे कि उनके दृष्टिकोण को और अधिक विस्तार मिले। पांचवा है अहम भावना की अभिव्यक्ति। सृजनशील बालकों में अहम भावना की अभिव्यक्ति होना आवश्यक है कि वो अपने कार्य को स्वयं अकेले पूरा कर सकते हैं। उन्हें किसी और पर निर्भर रहने की आवश्यकता नहीं है। वे स्वयं में इतना सक्षम है कि वो अपनी सोची गई क्रिया को कर सकते हैं। अगला है चिंतन का विकास, विस्तृत चिंतन का विकास। इस बिंदु के तहत हम यह कह सकते हैं कि सृजनशील बालकों में अधिक सोचने की और किसी भी कार्य को नए नए तरीके से करने की क्षमता पाई जाती है। तो एक शिक्षक होने के नाते शिक्षक को इस प्रकार शिक्षा दी जानी चाहिए कि उनके चिंतन का, उनकी क्रिएटिविटी का और अधिक विस्तार हो। अगला है प्रशिक्षण द्वारा पोषित करना। जैसे किसी बालक को पेंटिंग करने का शौक़ है या फिर कुछ ऐसी चीज़ बनाने का शौक़ रखता है जो पहले कभी नहीं बनाया गया हो या फिर बनाया ही गया हो, उसमें कुछ नया बनाना हो तो प्र, उसे प्रशिक्षण के द्वारा और अधिक अच्छा किया जा सकता है। अगला है सृजनात्मकता का विषय क्षेत्र। सृजन सृजनात्मक का विषय क्षेत्र बहुत व्यापक है। जैसे कहानी, नाटक, कविता, गीत लिखना, चित्रकला, मूर्तिकला आदि, नई नई खोज करना आदि। ये सारे सृजनात्मकता के ही उदाहरण हैं।